सुप्रभात प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी में पढ़ने जा रहे हैं उच्चारण। किसका उच्चारण? स्वरों का उच्चारण। सबसे पहले बच्चों, आपको पता होना चाहिए, जैसे कि इंग्लिश में हमारे पास 26 शब्द होते हैं 26 लेटर्स होते हैं ना बच्चों? उसी तरीके से हिंदी वर्णमाला में हमारे पास बिल्कुल उसका डबल, बिल्कुल उसका दुगना, यानी कि बावन वर्ण होते हैं। याद रखिएगा, हिंदी वर्णमाला में कुल मिलाकर होते हैं हमारे पास बावन वर्ण। उसमें होते हैं स्वर, व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, अनुस्वार, विसर्ग, द्विगुण व्यंजन। तो इसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बेटा आज स्वरों के बारे में। स्वर यानी कि अ से औ तक, अ से अनार से लेके औ से औरत तक, अ से औ तक ये जो स्वर हैं, इन स्वरों का उच्चारण कैसे करना है इसे ही आप लोग आज मेरे साथ सीखेंगे। बच्चों, उच्चारण का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। कैसा महत्व है बच्चों? अगर आप उच्चारण सही नहीं करेंगे तो आप सही नहीं लिख पाएंगे। अगर आपकी उच्चारण ही सही नहीं होगा, यानी कि आपकी वर्तनी भी गलत हो जाएगी, जिसे आप लोग कहते हो इंग्लिश में स्पेलिंग, स्पेलिंग गलत हो जाएगी, क्योंकि ये जो अ से लेके औ तक स्वर होते हैं और ये जो अंग और आह है, ये सब बनती है हमारी आगे जाके स्पेलिंग यानी कि वर्तनी। इसलिए इनका उच्चारण सही होना बहुत ज़रूरी है। जब सही उच्चारण करेंगे तो सही लिखेंगे, और जब सही लिखेंगे तभी तो सही पढ़ पाएंगे, है ना? तो चलिए जुड़िए मेरे साथ, इनके उच्चारण कैसा करना है। सबसे पहले आता है अ। मेरे साथ बोलिए अ। मुंह ज़्यादा नहीं खोलना, छोटा सा मुंह खोलना है। अ, अ से अनार। अब आप पूरा बड़ा मुंह खोलेंगे, बोलिए आ। बोलिए मेरे साथ आ। आ से आम, पूरा मुंह खोल के। अब इसको आप लोग कहते हैं छोटी ई से इमली। नहीं, इसे ऐसे नहीं बोलना है, आपको इसको बोलना है ई से इमली। थोड़ा जल्दी बोलना है बस, छोटी बड़ी कुछ बोलने की जरूरत इसमें नहीं है। बोलिए मेरे साथ, ई से इमली।
अब इसको क्या कहेंगे? बड़ी ई से ईख। जी नहीं, ऐसे नहीं बोलना। आप इसको बोलोगे ई से ईख। इसका मतलब आपको थोड़ा सा लंबा खींच के, जैसे छोटी ई को बोला था ना, ई से इमली जल्दी बोला था, इसको कहना है खींच के आराम से, ई से ईख। अब इसको छोटे उ से उल्लू ऐसा नहीं बोलना, आपको बोलना है ऊ से उल्लू। जैसे छोटी ई से इमली जल्दी बोला, उसी तरह से इसे कहना है ऊ से उल्लू, थोड़ा जल्दी बोलना है। अब इसे ऊ से ऊंट, लंबा खींचना है, बड़ा ऊ नहीं बोलना। क्या बोलना है बच्चों? मेरे साथ बोलिए, बोलिए ऊ से ऊंट, थोड़ा लंबा खींच के बोलना है। अब है री से ऋषि, ए से एड़ी। क्या कहा मैंने? ए से एड़ी। बच्चों, ए लिखते समय इसमें ऊपर से कोई और मात्रा नहीं आती है, याद रखिएगा, ये खुद एक मात्रा है। ए से एड़ी। अब ये है ए। कई बच्चे इसको बोलते हैं ऐ, ऐ नहीं बोलेंगे बेटा, इसको आप लोग क्या बोलोगे? बोलिए मेरे साथ, ए। थोड़ा मुंह खोल के बोलेंगे, बोलिए, अटंग थोड़ा बाहर आएगी, जीभ आपकी बाहर आएगी, बोलिए ए, ए। ज्यादा नहीं, जीभ थोड़ा सा बाहर आएगी। ए से ऐनक। अब है ओ, ओ से ओखली। देखो मुंह कैसा अजीब सा हो रहा है ना बोलते समय। ओ, ओ से ओखली। अब इसके औ, औ नहीं पढ़ना, आप लोग गलत पढ़ते हैं इसे, औ ऐसे नहीं पढ़ना, औ कुछ नहीं। आप इसे कैसे पढ़ेंगे? बोलिए, बोलिए मेरे साथ, औ। कैसे बोलना है? पूरा मुंह खोलते हुए औ, औ से औजार, औ, औ से औरत, औ से औजार। अब स्वर तो खत्म हो गए, उसके अलावा आता है हमारे पास अनुस्वार। ये होता है अंग, अंग से अंगूर। और ये होता है आहा। इसके बारे में सुना है ना बच्चों आप लोगों ने? आहा, आहा क्या होता है? आहा से खाली। बच्चों बजाओ ताली। इसका मतलब होता है ये क्या है? विसर्ग। ये किसी भी वर्ण के पीछे से दो पॉइंट्स के, दो डॉट्स के रूप में लग जाता है। अह से खाली। तो चलिए बच्चों, एक बार फिर से मेरे साथ एक साथ इसका उच्चारण करिए, अ से अह तक बोलिए।
अस, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। चलिए बच्चों, मुझे उम्मीद है आप लोग मेरे साथ इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे, इसका अभ्यास ज़रूर करिएगा। इसका अच्छे से जब अभ्यास करेंगे तो क्या बताया मैंने, जब सही बोलोगे तो सही पढ़ोगे और तभी सही लिखोगे भी। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद प्यारे बच्चों।